नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg.
Mesh Rashi वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। शुक्र अभी तक कन्या राशि में थे, अब वो 18 सितंबर को तुला राशि में अपने ही घर आ रहे हैं और यहाँ पर 13 अक्टूबर तक रहेंगे। तो 18 तारीख की रात और यहाँ से 13 अक्टूबर तक जब शुक्र तुला राशि में रहेंगे तो मालव्य नामक राजयोग बनेगा और इस राजयोग का प्रभाव लाइफ पर बहुत खूबसूरत तरीके से पड़ता है। लेकिन आपकी कुंडली में बना हो तो सोने पे सुहागा। तो ये जो करीब तेईस चौबीस दिन का समय है, ये ऐसा समय है जो आपको ऊंचाइयाँ देगा। आखिर क्या मिलेगा और किन चीज़ों से परहेज करना है, ये हम जानेंगे। देखिए, शुक्र का तुला राशि में आना सर्वश्रेष्ठ माना गया है क्योंकि बहुत शुभ फल देते हैं। 18 सितंबर को लगभग दो बजे प्रवेश करेंगे तुला राशि में और 13 अक्टूबर तक रहेंगे तो बहुत शुभ फल देंगे। प्रेम बरसाएंगे, लक्ष्मी बरसाएंगे, खूबसूरती के कारक, भोग विलास के कारक। तुला राशि में जब शुक्र आते हैं तो शुभ फलों की वर्षा करते हैं। कन्या राशि में रहकर नीच के होकर शुक्र केतु के साथ थे तो पारिवारिक खुशियों में ग्रहण लगाए हुए थे, मान सम्मान में भी ग्रहण था। और जैसे ही नीच राशि को छोड़कर वो अपनी ही राशि में आएंगे, मालव्य नामक राजयोग बनाएंगे, तब यहाँ पर, क्योंकि देखिए शुक्र के ऊपर किसी अन्य ग्रह की दृष्टि, शुक्र का अपना जो फल है खुलकर दे पाएंगे, दृष्टि नहीं है। Mesh Rashi वालों, शुक्र सप्तम भाव में जब आएंगे तो मालव्य नामक राजयोग और काम नामक राजयोग का निर्माण करेंगे। तो इस राजयोग के कारण खूब सफलता मिलेगी हर क्षेत्र में। लंबे समय से रुके कार्य बनेंगे, माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी, जीवन साथी या किसी स्त्री सहकर्मी की मदद से भी आपको खूब लाभ होगा। करियर में खासकर विशेष लाभ मिलेगा। अगर आप घर से दूर जाकर जॉब करना चाहते हैं, विदेश में करना चाहते हैं, तो ये वक्त आपके सपनों को पूरा होने का है। पदोन्नति का लाभ मिलेगा, व्यापारी भाइयों को खूब लाभ होगा, भविष्य के लिए धन संचित आप कर पाएंगे। अब दाम्पत्य सुख बढ़ेगा, पार्टनर के साथ किसी तरह कोई मनमुटाव था वो समाप्त होगा, तालमेल बढ़ेगा, प्रेम बढ़ेगा। अब देखिए जो लोग अविवाहित हैं उनका विवाह होने के योग बनेंगे, विवाह पक्का होगा। और साझेदारी का भी भाव है सप्तम भाव। ऐसे में पार्टनरशिप में अगर कोई काम करते हैं, कोई एग्रीमेंट आपने किया हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट करने की बात है, तब यहाँ पर देखिए आप किसी के साथ पार्टनर पार्टनरशिप कर सकते हैं, एग्रीमेंट हो सकता है, इसमें आपको तरक्की होगी, आप धन कमाएंगे, देश विदेश खासकर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में ज़्यादा सफलता प्राप्त करेंगे।
इस पीरियड में। अब शुक्र कानूनी मामलों में भी आपको आपके हक में फैसला दिलवाएंगे। सम्मान बुद्धि बढ़ेगा, यश रुतबा बढ़ेगा, उच्च पद की प्राप्ति होगी, टीम लीडर आपको बनाया जा सकता है। सप्तम भाव में शुक्र थोड़ी सी जो बीमारियां थीं, जो शत्रु थे, उनका नाश भी करता है। तो कोई भी विवाद था वो समाप्त हो जाएगा। यानी चारों दिशाओं से जितने सुख मिल सकते हैं वो आपको देगा। खासकर जो विद्यार्थी हैं, प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलेगी, पुराना रुका हुआ कार्य बनेगा, पैतृक संपत्ति विरासत में संपत्ति प्राप्त होगा, धर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, आपकी आस्था बढ़ेगी, विश्वास बढ़ेगा, ज्ञान बढ़ेगा और भाग्य तो बढ़ेगा ही। उच्च शिक्षा में सफलता मिलेगी। साथ ही इस समय अगर आप कहीं के लिए वीजा वगैरह चाह रहे थे वो भी मिल जाएगा। अब अशुभ फल क्या होगा? देखिए, यहाँ पर शुक्र की स्थिति ज़्यादा शुभ ना हो तो कोई ग्रह दशा वर्तमान में अगर आपकी कुंडली में खराब चल रही है तब थोड़ा सा आपको परेशानी देगा। तो क्या करेंगे? ओम सुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जप रोज भोर के समय कम से कम ग्यारह बार और रात सोने के पहले जप कर लीजिएगा, आपका कल्याण होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।